बिस्मिल्ला रह्मान रहीम, असलामु अलेकुम, मैं हूँ असद और आप देख रहे हैं असद अलेक्ट्रिकल जैसा के लास्ट वीडियो में हमने बात की थी DC मोटर के वर्किंग प्रिंसिपल पर तो आज की वीडियो में हम बात करेंगे के DC मोटर की कितनी टाइपस होती हैं तो DC मोटर की बेसिकली तीन टाइपस होती हैं सिरीज मोटर, शंट मोटर, कंपाउंड मोटर जैसा के नाम सी जाई रहे, सिरीज मोटर ऐसी मोटर होती है जिसमें armature winding और field winding यानि stator की winding दोनों आपस में series में connect हुई हुई हूँ जैसा कि हमने simple diagram या पर बनाई हुई है F जो है वो field winding को represent कर रहा है A जो है वो armature winding को तो AC motor जिसके armature और stator दोनों की winding series में आज है उसको हम कहते हैं DC series motor दूसरी shunt motor है यानि कि इसकी field winding और armature winding आपस में parallel में होगी जैसा कि diagram आपको नज़र आ रही है तीसरी motor compound motor है जैसा कि नाम से जाहर है combined circuit जहां पर होता है अच्छा compound motor का मतलब यह होगा कि वहाँ पर दो winding नहीं होगी रलके total तीन winding होगी चुँके दो या तो series में connect हो सकती ही या parallel में combined circuit हम उसको कहते हैं जहां पर series और parallel दोनों आ रहे हो तो यह आप देख सकते हैं compound motor एक ऐसी motor होती है जिसमें field winding दो होती है एक armature के series में और दूसरी armature के parallel में आ रही होती है तो इसको हम कहते देते हैं compound motor इसके मुक्तलिफ तरह से connection किये जाते हैं और compound motor में भी मजीद दो types होती है एक differential compound motor के लाती है दूसरी cumulative compound motor तो इन पर हम आगे चलके इन्शालला बात करेंगे तो अब next video से हम one by one इनको शुरू करेंगे सबसे पहले हम बात करेंगे series motor पर किस तरह काम करती है इसकी क्या क्या applications है कहा कहा ये use होती है इसके क्या क्या benefit है और क्या क्या नुक्साना आते है इसी तरह हम shunt motor और compound motor पर आएंगे तो आज की वीडियो हमारी basic types of DC motors के उपर थी अमीद है आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी एक दफा दुबार repeat कर लेते है DC motors में जो types हैं वो connection के अदबार से की जाती है यानि के field और armature का आपस में connection किस तरह होगा है अगर तो वो series में होगा होगा है तो series motor हो जाती है अगर तो parallel में होगा होगा है तो ये shunt motor हो जाती है और अगर ये series और parallel दोनों का मजमूआ हो जाए तो इसको हम compound motor कहते है compound motor की मजीद दो types होती है यानि differential type और cumulative type इन में आपस में क्या difference होता है इस पर जब हम compound motor पर आएंगे तो इस पर बात करेंगे तो next video में हम series motor को इंशाला डिटेल से समझेंगे आज के लिए इतना ही वीडियो पसंद आने की सुरत में लाइक करें और कोई भी आपका question आप comments में पूछ सकते है next video तक के लिए जाज़त दीजिए अल्ला आफिस